हेलो दोस्तों, कैसे आप सब? तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपका अपना चैनल apna Entertenment Channel पे। आज की वीडियो में हम देखेंगे Motion Sketch. Motion Sketch का एक एग्जाम्पल देखेंगे और साथ ही साथ ये देखेंगे कि Motion Sketch का कैसे यूज करते हैं। साथ ही साथ में हम शेप लेयर को डिटेल में देखेंगे, कैसे क्रिएट करना है, उस पर कैसे animation लगाना है, कि वीडियो को Render कैसे करना है और transparent Render कैसे करना है। वीडियो को ज़्यादा बड़ा ना करते हुए आप लोगों को ले चलते हैं सीधा कंप्यूटर स्क्रीन पे।
शुरू करते हैं आज की वीडियो। चलिए एक प्रोजेक्ट बना लेते हैं। यहाँ से एक न्यू कंपोजिशन ले लेते हैं। कंपोजिशन का नाम दे देते हैं C L A dollar class five. Okay, अब इस पे एक वीडियो इंपोर्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो आज का जो हमारा क्लास है उसमें हम देखेंगे शेप लेयर के बारे में। जब हमें कोई भी शेप क्रिएट करना होगा तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना होगा कि जब हम शेप क्रिएट कर रहे हैं तब कोई भी लेयर सेलेक्ट नहीं होना चाहिए। जब कोई भी लेयर सेलेक्ट होगा तब वो शेप क्रिएट नहीं होगा बल्कि मास्क क्रिएट हो जाएगा। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता दूं, देखिए ये जो मेरा वीडियो है वो सेलेक्ट है। अब अगर मैं लेयर लेकर के जैसे ही रेक्टेंगल क्रिएट किया तो ये रेक्टेंगल नहीं बना बल्कि ये मास्क क्रिएट हो गया। ठीक है, तो मैं मास्क अभी हटा देता हूँ। तो जब भी हमें कोई शेप क्रिएट करना होगा तो याद से हम कहीं बाहर क्लिक कर लेंगे, हमारे पास कोई भी लेयर सेलेक्ट नहीं होनी चाहिए। अब हम शेप जैसे इस पर लॉन्ग प्रेस किए रहेगा तो आपके पास ऑप्शन आ जाएगा रेक्टेंगल का, फिर राउंडेड रेक्टेंगल का, इलिप्स का, पॉलीगॉन, जो भी शेप लेना होगा। तो हम राउंडेड रेक्टेंगल एक लेके क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाते हैं। ये देखिए नीचे शेप का एक लेयर क्रिएट हो गया। अब हमारे पास ऑप्शन है कि फिल, अगर हमें फिल रखना है यहाँ से हम कलर फिल कर सकते हैं। जैसे हम फिल पे क्लिक करेंगे हमारे पास ऑप्शन आ जाता है, फिल नहीं रखना है नन कर देना है, सॉलिड कलर रखना है तो यहाँ से सिंगल कलर, अगर ग्रेडियंट रखना है तो यहाँ से दो कलर का ग्रेडियंट, ठीक है, और ग्रेडियंट में भी रेडियल ग्रेडियंट रखना है तो यहाँ से रख सकते हैं। अगर हमें सिर्फ स्ट्रोक रखना है तो स्ट्रोक पे क्लिक करके हम जो भी स्ट्रोक रखना चाहे स्ट्रोक रखेंगे और उसकी साइज को हम जितना बढ़ा देंगे तो ये स्ट्रोक है। और यहाँ से हम फिल हटाना चाहे तो फिल पे जैसे नन कर देंगे ये सिर्फ स्ट्रोक स्ट्रोक बच। जब हमें कुछ टेक्स्ट टाइप करना हो, सिर्फ स्ट्रोक चाहिए तो हम ऐसे ले सकते हैं। देखिए अभी तक जो हमारे पास रहता था दो प्रॉपर्टीज होती थी, एक तो ट्रांसफॉर्म हर किसी में ट्रांसफॉर्म प्रॉपर्टी जो है वो कॉमन है, हर इमेज में भी होगा। इसमें हमारी नॉर्मल जो प्रॉपर्टीज़ होती है वो सारी रहती है। इसमें एक अलग से हमें मिल जाता है कंटेंट। कंटेंट के अंदर देखें रेक्टेंगल वन, और रेक्टेंगल वन के अंदर रेक्टेंगल के पाथ दिए हैं, उसके ग्रेडियंट के पाथ है, कंपोजिट है, तो ये हमें एक एक्स्ट्रा मिल जाता है। यहाँ से हमने फिल हटा दिया है, ठीक है। अगर हमें फिल ऐड करना है इस पर, तो यहाँ हम ऐड बटन पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से फिल लेंगे तो फिल आ जाएगा, ठीक है। और भी कुछ हमें ऐड करना होगा तो हम इस पर राइट क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमें एक्स्ट्रा मिल जाती है शेप लेयर में। अगर इसी शेप लेयर में और एक शेप क्रिएट करना है उसके लिए हम इसी शेप लेयर को पहले क्लिक कर लेंगे और जैसे ये सेलेक्ट हो जाएगा फिर हम यहाँ से शेप पे जाएंगे और इलिप्स अगर हमें क्रिएट करना है तो यहाँ से हम इलिप्स क्रिएट करेंगे। अब अगर अब देखो कैसे पता चलेगा कि हमें एक के अंदर ही दोनों है। उसके लिए अगर हम इसकी साइज़ को कम ज़्यादा करेंगे तो देखिए दोनों हो रहा है, ठीक। अगर हमें सेपरेट करना है तो इसमें हमारे पास सेपरेट भी है, ये इलिप्स है। इलिप्स में अगर हमें फिल इसकी हटानी है, इलिप्स का पता नहीं चलेगा क्योंकि रेक्टेंगल पीछे है, तो हम इलिप्स का ना हटा करके रेक्टेंगल का यहाँ से हम फिल हटा दिए, ठीक। अब हमें सिर्फ एलिप्स का फिल ऐड करना है तो एलिप्स पे क्लिक करेंगे और इस पे राइट क्लिक करेंगे और फिल ऐड करेंगे तो सिर्फ एलिप्स का हुआ, ठीक है। इससे पता चल गया हमें कि ये दोनों सेम लेयर पे हैं। जैसे ही हमें अगर दोनों पे सेम animation देना होगा तो बार बार का परेशानी बच जाती है और यहाँ से हम सेम animation या साइज कम ज़्यादा जो भी है at a time one time में कर सकते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी शेप लेयर की कुछ प्रॉपर्टीज़ जो हमने देख लिया। तो हमने Shape Tool देख लिया। अब हम देख लेते हैं इसी वीडियो को कि हम Render कैसे करेंगे, ठीक है। तो Render करने के लिए क्या है, आप तो एक तो यहाँ से आएंगे फाइल पे, फाइल पे आने के एक्सपोर्ट पे आने के बाद ऐड टू Render क्यू कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे टाइमलाइन पे आके कंट्रोल एम प्रेस करेंगे। कंट्रोल एम प्रेस करेंगे तो जैसे ही आ जाएगा। अब इसमें बेस्ट सेटिंग में देखिए, ये हमारे बेस्ट सेटिंग है, फुल रेजोल्यूशन रखना है। अगर इसे हम हाफ करते हैं तो ये हमारी वीडियो की साइज़ जो है वो कम हो जाती है, इसलिए हमें फुल पे ही रखनी है, ठीक है। और लॉसलेस में आनी है, लॉसलेस में आने के बाद यहाँ से आप ए वी आई है, आर जी बी है, और ए वी आई फॉर्मेट में अगर Render चाहिए तो यहीं से सिर्फ हम इसे Render कर देंगे। जैसे Render करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास टाइम आ जाता है कि कितने टाइम में Render होगा। तो बहुत छोटी सी वीडियो है, बहुत जल्दी Render हो जाएगा। देखिए यहाँ पे दिखा रहा है एस्टिमेटेड टाइम वन मिनट का, ठीक है। हमें देखना है अगर लोकेशन कहाँ पे है, कंट्रोल एम, तो यहाँ से जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम लोकेशन दे सकते हैं कहाँ पे हमें निकालना है, ठीक है। अब हम यहाँ पे लोकेशन पे आकर के इस वीडियो को प्ले करेंगे तो ये देखो जो अभी अभी हमने Render निकाला है सेम, तो ये विथ बैकग्राउंड के साथ हमें Render निकला है। अगर हम चाह रहे हैं कि हमें सिर्फ अल्फ़ा Render निकालना है, उसमें कोई बैकग्राउंड नहीं होनी चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, उसके लिए हम एक एग्जांपल लेके आपको बताता हूँ, ठीक है। अब हम देखते हैं Motion Sketch. Motion Sketch के लिए मैं ये सारी शेप लेयर को डिलीट कर देता हूँ। अब हम कुछ पीएनजी ले लेते हैं। इसके लिए हम After Effects में आ जाएंगे। मेरे पास जो डेटा है उसमें आ जाता हूँ, वेक्टर ग्राफिक्स के अंदर, ठीक है। ग्राफिक्स के अंदर ये हमारी सारी पीएनजी है। पीएनजी में से हम दो ले लेते हैं, अर्थ और मून को, ठीक है। और इसको ले आते हैं हम टाइमलाइन पे। इसकी साइज़ को हमने छोटा कर दिया। अब जो है Motion Sketch के लिए हम क्या करते हैं, Motion Sketch के लिए हम विंडो पे जाएंगे। विंडो पे जाने के बाद हमारे पास ऑप्शन आ जाए तो Motion Sketch, उसको जैसे ऑन करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास ये ऑप्शन आ गई Motion Sketch का, ठीक है। अब जो है हमें इस अर्थ को मूव देना है, मूवमेंट देना है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, Motion Sketch जैसे स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट कैप्चर, तो हमारे पास एक प्लस का साइन आ जाएगा। फिर हम यहाँ से ऐसे Motion Sketch कर देती है, ठीक है। अब अगर हम इसको प्ले करके देखेंगे तो ये देखिए जैसे जैसे हमने मूव किया है वैसे वैसे अर्थ मूव होके जा रहा है। इसके लिए अगर हमें देखना है की फ्रेम कैसे लगा है तो उसके लिए हमें शॉर्टकट पता है, you press करेंगे की फ्रेम आ गया, ठीक है। अब हम देख रहे हैं कि इसमें ये पता चला है कि हाथ से मूवमेंट दी गई है, हैंड से मूवमेंट दी गई है। तो इसको स्मूथ करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ से स्मूथ जो है इसको हम थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं, मान लीजिए ट्वेंटी कर दिया, ठीक है। अब अगर हम स्टार्ट कैप्चर करेंगे तो हमारे पास जो है उसका अगर हम देखिए यू करके, अब अगर हम देख रहे हैं कि तो ये हमारे पास स्मूथ है, कम animation का पॉइंट्स बना हुआ है, ठीक है। तो जैसे हम ये animation देना स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास ब्लैक स्क्रीन आ जाते हैं। अगर हम चाह रहे ब्लैक स्क्रीन ना आए तो उसके लिए हम बैकग्राउंड भी ऑन कर लेंगे। और अब जब हम स्टार्ट करेंगे तो ये देखिए हमारे पास background as it is same के सेम ही रहेगा, ठीक। अब देखिए तो ये Motion Sketch है। अगर हम चाह रहे हैं कि इसकी स्पीड जो है वो स्लो हो जाए तो जो हंड्रेड है उसको अगर हम टू हंड्रेड कर देंगे, ठीक। अब दोबारा अगर हम Motion Sketch से एक पाथ क्रिएट करेंगे तो हम बाहर से ही इसको लेके आते हैं और इसको बाहर ले जाते हैं। तो अब देखिए ये हल्का सा स्लो हो गया। अगर इसी की स्पीड को हमें इंक्रीज़ करना है तो इंक्रीज़ करने के लिए हमें इसकी स्पीड कम करनी होगी, तो इसकी स्पीड को हम 50 कर देंगे। और अब जब हम कैप्चरिंग स्टार्ट करेंगे तो ये देखिए अब हम स्टार्ट करेंगे, ये देखिए काफ़ी फास्ट होके आएगी, ठीक है। तो ये सारा Motion Sketch की वजह से हो रही है। अगर ये फर्स्ट वाले को हम बंद कर देते हैं और सेकंड वाले पे लगाते हैं मून पे। तो अब अगर Motion Sketch में हम चाह रहे हैं कि फर्स्ट में मान लीजिए एक बार स्टार्ट किया और यहाँ से लेके यहीं हाफ स्क्रीन तक ही लाए, ठीक। अब चाह रहे हैं नेक्स्ट टाइम में इससे आगे लाना है हमें, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो Motion Sketch स्टार्ट करेंगे तो हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। अब जो स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट टाइम में तो फिर इसी को हम आगे, अब देखिए अब अगर हम प्ले करेंगे यहाँ आके रुका जहाँ पे हम रोके थे और फिर उससे आगे का जैसे आगे ये निकल गया। तो ये थी हमारी Motion Sketch. अब अगर हम चाह रहे हैं कि इसकी ट्रांसपेरेंट आउट निकालना है तो उसके लिए हमें क्या करना है, हम इस वीडियो को लेयर को म्यूट कर देंगे, ठीक है। और यहाँ से हम चेक कर सकते हैं कि वीडियो ट्रांसपेरेंट है, ये देखिए ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। यहाँ से हम चेक कर सकते हैं कि ट्रांसपेरेंट है या पीछे कुछ है, ये देखिए ट्रांसपेरेंट है। तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल एम करेंगे या फाइल से जा कर के एक्सपोर्ट करके, यहाँ से हम फाइल पे आ करके एक्सपोर्ट पे आकर के ऐड टू Render क्यू कर सकते हैं या कंट्रोल एम कर सकते हैं। कंट्रोल एम करेंगे, उसके बाद हम लॉसलेस में आएंगे और यहाँ से ए वी आई की जगह हम क्विक टाइम करेंगे और यहाँ पे आर जी बी अल्फ़ा की बजाय R, R G B plus alpha करेंगे। यहाँ से फॉर्मेट ऑप्शन में देख लीजिएगा कि animation होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ से हम फाइल का पाथ दे देंगे जहाँ पे हमें एक्सपोर्ट निकालना है। तो हमारी फाइल की पाथ जो है यहाँ After Effects में आने के बाद क्लास फाइव में आने के बाद यहाँ पे T R A N S P R E N T transparent के नाम से सेव कर देंगे और Render कर देंगे। जैसे Render करेंगे तो इसमें क्या होती है, जो क्विक टाइम आउट निकालती है तो उसकी फ़ाइल की साइज़ काफ़ी हैवी हो जाती है। यह हमारे 10 सेकेंड की वीडियो है, लेकिन अगर फाइल की साइज़ देखेंगे ना तो जीबी में जाएगी। बस एक मिनट की टाइम दिखा रही है। Render जैसे कंप्लीट हो जाता है तो मैं प्ले करके आपको दिखाता हूँ। Render निकल गया। अब देखिए इसको जैसे प्ले करेंगे, इसको अगर हम टाइमलाइन पे ले आते हैं इस वीडियो को तो हमें पता चलेगा।
आज की वीडियो में हम देखेंगे Motion Sketch.
तो ये देखिए, तो ये हमारा transparent video था जो अर्थ ऐसे ही मूव हो रहा है,
Motion Sketch का एक एग्जाम्पल देखेंगे और साथ ही साथ ये देखेंगे
ठीक है। तो आज के वीडियो में हमने देखा Motion Sketch का कैसे यूज़ करना है, उसमें कैसे animation देना है। साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि शेप लेयर का कैसे यूज़ करना है। और एक चीज़ हमने और देखी, वो था कि किसी भी वीडियो को एक्सपोर्ट कैसे करेंगे या Render कैसे करेंगे, साथ ही साथ वीडियो को transparent Render कैसे करेंगे। इस वीडियो में ये सारे हम कवर किए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।
ये वीडियो हमारे After Effects सीरीज का वीडियो नंबर फाइव है। इससे पहले की वीडियो अगर देखना चाहते हैं आप, मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। साथ ही साथ वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें।